नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपके साथ उपस्थित हूँ एक और नई कहानी लेके हमारी Dastaan series में। और दास्तान जैसे आप सभी को मालूम है कि एक्सपोजेस और डिटेल्ड इन्वेस्टिगेटिव सीरीज़ है हमारी। और ये जो कहानी है आज की वो tiger memon के ऊपर है। ये story शुरू करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बताना चाहता हूँ और आज आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूँ कि अगर आप ये वीडियो अपने बच्चों के साथ देख रहे हैं तो बिल्कुल ना देखें, क्योंकि आज इस episode में आपको बहुत गालियाँ सुनने मिलेंगी मेरे द्वारा और कुछ फ़ोन कॉल मैं सुनवाऊंगा जिसमें आपको गाली सुनने मिलेगी। तो मेरा आप सब लोगों से ये निवेदन है कि अगर आप ये बच्चों के साथ सुन रहे हैं और बच्चों के साथ अगर ये आप वीडियो देख रहे हैं तो कृपया करके वीडियो को पॉज करके आप अपने बच्चों से कहिए कि बेटा हमें अकेला छोड़ो, हमें ये story अलग देखनी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो story है आज की है वो tiger memon की story का सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि इससे पहले tiger memon की story पे एक story आई थी कुछ टाइम पहले। उसके बाद मुझे एक फ़ोन कॉल आई थी, एक वो हिंदी भाषा में कहूँ तो उल्लू का पट्ठा, उल्लू भी नहीं कहना चाहिए, उल्लू का पट्ठा भी नहीं कहना चाहिए उस आदमी को, क्योंकि उल्लू तो लक्ष्मी का वाहन होता है और ऐसे लोगों को उल्लू कहना भी लक्ष्मी का अनादर होगा। तो उस व्यक्ति ने मुझे फ़ोन किया था, बेवकूफ़ आदमी ने, कि अगर तूने वीडियो की तो एक हफ़्ते में तेरे को हम सलटा देंगे। तो मैंने उसका ये चैलेंज एक्सेप्ट किया था और ये भी कहा था कि अगर मैं tiger memon पे story तो करूँगा ही करूँगा, साथ में मैं इस व्यक्ति को भी ढूंढूंगा जिसने मेरे को ये मैसेज किया था। अब ये बात आई गई हुई और मैं अपने रिसर्च में, tiger memon की इस रिसर्च में हम आगे लग गए। बात है कल की, यानी कि 9 मार्च 2020 की। मेरे को टेलीग्राम पे, टेलीग्राम एक ऐप है जैसे व्हाट्सएप है, उस पर एक मैसेज आया स्पेन के ही नंबर से, लेकिन वो जो नंबर था वो दूसरा था। जो पहली बार इसने नंबर यूज़ किया था वो दूसरा था और इस बार का जो नंबर था वो दूसरा था। उस पर ये लिखा था, वारे शर्मा, मेरे को ये था कि तेरे अंदर लोहा ही ढांसना पड़ेगा, बात तो नहीं जाएगी तेरे अंदर, अच्छा किया तो टाइगर पे वीडियो नहीं बनाई, नहीं तो तेरी लास्ट होती और तू मेरे को बेवकूफ़ बोल रहा था चूतिए, मैंने तेरे को कहा था आइंदा से, आइंदा से, आइंदा से टाइगर और दाऊद पर वीडियो ना बना, ये नहीं कहा था कि अभी तक तूने बनाई नहीं गधी की, गधे की औलाद, फिर से अंदर डाल ले ये बात, टाइगर पे वीडियो ना बना बनाए तेरी। ये मैसेज इस पे किया था और उसके बाद मैंने इसको रिप्लाई दिया था, तेरे को ढूंढ के डंडा मैं डालूंगा और तेरे को गधे पे मैं बिठाऊंगा। उसके बाद उसका रिप्लाई आया, अबे आराम से तम, तमीन से, इसको तो लिखना भी नहीं आता तो क्या, क्या किस डॉन का या किस डॉन का ये अपने आप को चमचा बताता है, उसका तो ये, उसको तो लिखने भी नहीं आता। तो मुझे नहीं लगता कि टाइगर इतने घटिया और बेपढ़े लिखे लोगों को अपने साथ रखता होगा।
मैंने कहा पाँच दिन बाद वीडियो आएगी, लेकिन मैं पाँच दिन से पहले ही ये वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन वीडियो में मैं टाइगर की भी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपको आज दूंगा। तो उसके बाद मैंने इस नंबर को ट्रेस किया। ये एक नंबर पे ये जो है फेक नंबर है और इस पर एक ईमेल आईडी मिली। तो मैंने इससे ये मैसेज किया, फयाज है ना तेरा नाम, तो इसका निपराय आया फयाज जालिया वाला कंप्लीट नेम और क्या चाहिए यहाँ का एड्रेस। तो अब ये जिस हिसाब से ये बोलता है आइंदा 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 से, इसकी आगे की मैं एक और फ़ोन कॉल भी सुनाऊंगा सुनाऊंगा। इसने मुझे एक फ़ोन कॉल की, उसके बाद इसने मुझे एक वॉइस मैसेज भी भेजा। तो आइंदा से आइंदा से आइंदा से ये इतनी बार रिपीट कर रहा है, तो मुझे ये लगता है कि ये शायद एकता कपूर का बहुत ज़्यादा वीडियो देखता है, इस वजह से ये आइंदा से आइंदा से कर रहा है। और ये गधे की औलाद तो बोल रहा है बार बार और बहुत धमकाने की कोशिश कर रहा है। तो मुझे लगता है कि इनके यहाँ शादी में घोड़ी पे नहीं बैठते होंगे, गधे पे बैठते होंगे। और इसको जो है ब्याह करने के लिए पैसे नहीं होंगे और इसको घोड़ी चलने का मतलब गधे पे बैठने के लिए पैसे नहीं होंगे ब्याह में। तो ये सोच रहा है कि मैं वीडियो बना दूंगा तो लोग इसके जो हैं, इसके जो दोस्त हैं मुंह काला करके इसको गधे पे बिठा के इसकी शादी करा देंगे। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा एकता कपूर के सीरियल देखता है। अब आते हैं इसकी, अब आप लोग कह रहे होंगे मैं टाइगर की इन्फॉर्मेशन क्या दे रहा हूँ, पहले मैं इस पर निपट लूँ, फिर मैं टाइगर की एक बहुत ही डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा जो अभी तक किसी मीडिया हाउस ने नहीं कवर की है। वो है एक एफबीआई की सीक्रेट ईमेल जो tiger memon के लिए भेजी गई थी और वो केबल जो था वो केबल की कॉपी हमारे पास है। तो आप वो वेट करिएगा, पहले मैं सुनवाता हूँ इसकी वो कॉल की कॉल का मैसेज, फिर उसके बाद इसने मेरे को कॉल किया।
सत्ताईस साल हो गए, सत्ताईस साल। चूतिए लोड़ा उखाड़ दिया तुम लोगों ने हमारा। साले बादशाह की तरह बैठे हैं इधर, टाइगर बा हम बादशाह की तरह बैठे हुए हैं। सालो तुम लोगों को मिलता है karachi और पाकिस्तान, जब भी साला कुत्ता भी आ गया पाकिस्तान और karachi तुम लोगों को मिलता है, ठीक है। बादशाह की तरह बैठे हैं, लोड़ा उखाड़ दिया तुम लोगों ने। बोलता है तेरे को ड्रेस दूं, चूतिया साला कुत्ते की तरह भौंक रहा है तू। बना दू वीडियो तेरे को बताता हूँ अभी, ठीक है। तेरे को उस दिन भी मैंने बोला था कुत्ते की औलाद, तेरे को उस दिन भी मैंने बोला था कि मेरे को ऐसा किसी ने तू करके नहीं बुलाया, और चूतिया तू उधर गाली दे रहा है बेंचो, तेरे को बताऊंगा, तू बना वीडियो कुत्ते का बच्चा।
तो अभी आपने सुना कि ये कह रहा है कि मेरा ये उखाड़ लिया वो उखाड़ लिया। अब क्या करें इसको, तो ये मुझे तो ये लगता है कि इसका किसी ने उखाड़ ही लिया होगा, इस वजह से ये इतना परेशान है कि ये ज़िंदगी में कुछ कम काम करने लायक नहीं है। और ये जो है बार बार कुत्ते की औलाद कह रहा है, कुत्ते की औलाद कह रहा है। तो मुझे ये लगता है कि इसे खुद नहीं पता होगा ये किसकी औलाद है, इसलिए दूसरों को कुत्ते की औलाद कह रहा है। और हो सकता है कि ये हीरा मंडी की पैदाइश का हो और ऐसे लोगों को टाइगर अपने पास रखता है। मुझे ताज्जुब हो रहा है, टाइगर अपने आप को डॉन बोलता है और कहता है कि, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि वो अपने आप को बड़ा खैरखा मानता था कि नाइन्टी थ्री जो ब्लास्ट उसने किया, और उसके बाद टाइगर ऐसे घटिया लोगों को लगता है। ये तो मुझे ताज्जुब लगता है कि अगर टाइगर ऐसे लोगों को घटिया लगता है तो भाई एक वेबसाइट आती है नौकरी डॉट कॉम, आप उस पर हायर कर सकते हैं पढ़े लिखे लोग। अब चलते हैं एक और कॉल पे जो इसने मुझे करी और मैंने इसको इतनी गंदी गंदी गालियाँ बकी। मैंने इंडस्ट्री में लोगों को पता है मैं, मैं साला करके भी किसी से नहीं बोलता हूँ, लेकिन कल मेरे को इतना गुस्सा आया तो मैंने इसको इतनी गालियाँ बकी है और वो गालियाँ जो है मैं पूरी नहीं सुनवाऊंगा। अगर किसी को वो, अ, फ़ोन कॉल चाहिए सुनने के लिए पूरी, तो वो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकता है, वो पूरी को-, फ़ोन कॉल रिकॉर्ड मैं आपको भेजूंगा। हेलो,
बहुत हल्के में ले लिया तूने हमको शर्मा, बहुत हल्के में ले लिया साले। हमसे तो किसी ने तू से भी बात नहीं की और चूतिया तू फुदक रहा है,
अब चूतिया होगा तू, सुन, चूतिया होगा तू।
बहुत फुदक लिया। अपनी बात सुन, तूने वीडियो पर मेरे को, वीडियो पर मेरे को बेवकूफ भी बोला, तेरे को मैंने बोला था आइंदा से, आइंदा से, आइंदा से वीडियो ना बने, और तू चूतिया उधर भौंक रहा है कि ये बेवकूफ है, इसको पहले पता
अब पाँच दिन बाद आएगी वीडियो। अबे भोसड़ी के सुन, भोसड़ी। तो जैसा आपने अभी इस वाली फ़ोन कॉल में सुना, इसने फिर कहा आइंदा से, आइंदा से, आइंदा से। तो ये मुझे फिर लगता है कि ये एकता कपूर का सीरियल ज़्यादा दिखता है और महाई घटिया और महाई बेवकूफ़ और महाई वाहियात इंसान है। अब आते हैं tiger memon पे। ये टाइगर एम मेमन पे, अ, केबल है जो एफबीआई ने किया था। केबल वो होता है जो बहुत सीक्रेट डॉक्यूमेंट होता है, जो एक तरीके से एक जगह से दूसरी जगह डिजिटली भेजा जाता है। और ये है, अ, जो किया गया, ये जो केबल किया गया वो 1997 8 जुलाई को सुबह पाँच बज के दो मिनट, और उस दिन जो दिन था वो दिन था बुध, अ, मंगलवार। और इसमें जो ओरिजिनल क्लासिफिकेशन लिखी है वो लिखी है secret, handling restriction not assigned आ रहा है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर नॉट असाइंड आ रहा है, करंट क्लासिफिकेशन जो आज तक है वो सीक्रेट ही है। और करेक्टर काउंट जो है 5228, मतलब कि जो पाँच हज़ार दो सौ, सात सौ अट्ठाईस जो करेक्टर काउंट है वो वो काउंट है जो इसमें लेटर्स लिखे गए हैं। उसके बाद एनक्लोजर्स इन्होंने नॉट असाइंड है और इन्होंने लिखा है फ्रॉम कहाँ से और to Bangladesh Dhaka, Central Intelligence Agency, commander in chief US Pacific Command, Defence Intelligence Agency, इन इन लोगों को यहाँ तक कि, अ, पाकिस्तान इस्लामाबाद, पाकिस्तान karachi, पाकिस्तान lahore, पाकिस्तान पेशावर, इन सब जगह तक इन्होंने जो अपने ऑपरेटिव्स हैं उन तक को भेजा है। अब इसमें जो है जो काउंसलर का नाम दिया गया है, जिनको ये दिया गया है, वो है गॉर्डन हेल्विंग। अब इसमें से जो बहुत कुछ डिटेल है, आप चाहें तो मैं स्क्रीन पे इस समय देख ही रहे हैं। अब इसमें जो है जे के एल एफ के बारे में लिखा गया है, सॉरी जे के आई एफ के बारे में लिखा गया है। उसमें मैं आगे बढ़ता हूँ और इसमें लिख-, पूरा लिखा गया है कि 1995 के आसपास जो है, अ, फॉर्म्ड हुई थी जे के आई एफ, और सज्जाद अहमद की, अ, केनू ने ये जो है, अ, आपकी फॉर्म की थी। उसके बाद ये श्रीनगर से जेल से भागा था और उसके बाद ये पाकिस्तान में पहुंचा था। और इसके बाद इसमें आता है कि एक लाइन है, that is the third para, the JKIF was controlled from Pakistan by Pakistan ISI and Tiger Memon, prime accused in Bombay bomb blast cases of 93. Their contact in Pakistan occupied Kashmir is Bilal Beg, who was running an Indo-Tricen camp near Muzaffarabad, funding extensively by ISI and carry out terrorist acts in India. One Colonel Farooq of Pakistan ISI tasks Bilal Beg and Tiger Memon to utilize Kathmandu-based activists Latif and Javed Karwa to set up a blast in New Delhi before Lok Sabha elections. तो यहाँ तक कि अमेरिका भी जो एजेंसी है आपकी सेंट्रल जो इनकी एजेंसी है, that is your central intelligence agency यानी कि CIA, वो तक ये मान रही है कि tiger memon जो है एक टेररिस्ट है और वो एक ऑर्गेनाइजेशन JKIF को फंड करता है थ्रू पाकिस्तान। तो जो लोग ये समझते थे कि पाकि जो tiger memon है वो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, लेकिन अमेरिका तक ये बात मानता है कि एक टेररिस्ट है tiger memon. तो ये एक एक्सक्लूसिव पेपर है जो मैंने आज आपको दिखाया और जो अभी तक आपने नहीं देखा होगा कहीं पे भी। और इसका अगर आपको पूरा जो है हमने स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं कि क्या-क्या लिखा है इस, तो वो आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। अगर किसी को ये अलग से चाहिए ये पीडीएफ तो मुझे व्हाट्सएप कर सकता है, मैं उसको ये पीडीएफ फाइल भेज दूंगा और आप पढ़ सकते हैं। तो अब ये सोचने वाली बात ये है कि ये जो व्यक्ति है जो मुझे फ़ोन करके ये कह रहा है कि तू आइंदा से आइंदा से आइंदा से मेरे को आ, क्या कहते हैं कि फ़ो tiger memon पे story नहीं करना, तो मैं क्यों ना करूं tiger memon पे story. Tiger memon को CIA तक ये मानती है कि वो एक टेररिस्ट है और 93 बॉम्ब ब्लास्ट का मेन अक्यूज्ड है। और हमारी Dastaan series जो है वो सबको एक्सपोज करने के लिए है और वो चाहे उसमें हमें कुछ भी करना पड़े। दूसरी तरफ आ, tiger memon पे हम और भी एक्सक्लूसिव डिटेल्स इकट्ठी कर रहे हैं और बहुत जल्दी और एक थर्ड पार्ट लेके आएंगे जिसमें बहुत सारी डिटेल्स होंगी, क्योंकि इसका फ़ोन आने के बाद मैंने ये सोचा कि क्यों ना सिर्फ इतनी ही डिटेल्स दी जाए जो एक CIA का पेपर है जो किसी के पास नहीं था, जो आज आप देख रहे हैं। और एक और बात कि कुछ कमेंट्स मैंने आज पढ़े, उसमें ये था कि आप जो है सिर्फ Dastaan series करिए। तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि Dastaan series जो है वो हमारी सबसे महंगी सीरीज़ है। उसके पीछे कारण ये है कि हमें अपनी इंफॉर्मेशन निकालने के लिए सोर्सेस को कुछ ना कुछ देना पड़ता है, काइंड और कैश दोनों में से। और इस सीरीज़ को जारी रखने के लिए हमें और भी शोज़ Mowgli Productions के चैनल पे करने पड़ेंगे, क्योंकि Mowgli Productions एक चैनल है, यहाँ पे हर तरीके के सब्सक्राइबर हैं और हर तरीके के सब्सक्राइबर हो जब हैं तो उनको उसी तरीका कंटेंट भी देना हमारी जिम्मेदारी बनती है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब आप टीवी चैनल देखते हैं तो उसमें आपकी पसंद की जब कोई फिल्म नहीं आ रही होती है तो आप चैनल बदल लेते हैं। तो dastaan series जिनको पसंद है वो वेट करा करें और जब वो dastaan series आए तो अपनी पसंद की कहानी सुन सकते हैं। जब तक dastaan series नहीं आ रही तो वो दूसरा चैनल देख सकते हैं। कि किसी एक सब्सक्राइबर ने ये कहा था कि अगर अब की बार आप जो हैं Dastaan के अलावा कोई और वीडियो अपलोड करेंगे तो हम सब चैनल अनसब्सक्राइब कर देंगे। तो ये उनकी चॉइस है। मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि हमें कोई सब्सक्राइबर जाता हुआ अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन हाँ दूसरी तरफ चैनल है ये, यहाँ पे हर तरह का कंटेंट हमें हर सब्सक्राइबर को देना है, हर किसी को की ज़रूरत की जो जानकारी है वो देनी है। तो आप अपनी स्टोरीज़ का वेट करें। और मैं फिर से धन्यवाद देता हूँ उन पांच लोगों का जिन्होंने हमें क्राउड फंड में सपोर्ट किया। उस्मान, मनोज, एक हमारे राजस्थान की एक एनजीओ है जनशक्ति, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक कलकत्ता के हैं जिनका मैंने पिछली बार नाम गलत ले दिया था, आप क्षमा चाहता हूँ, मुझे अभी भी आपका नाम याद नहीं आ रहा। If I am not wrong your surname is Ghosh. और उसके अलावा एक और सब्सक्राइबर है, मुझे अभी नाम नहीं आ, याद आ रहा। तो पांच सब्सक्राइबर ने हम जो है हमें क्राउड फंड में सपोर्ट किया। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं फिर से कहूँगा, जिसको वो फ़ोन कॉल सुननी है जहाँ मैंने गालियाँ बकी हैं तो वो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, मैं वो फ़ोन कॉल सुनूंगा और शेयर करिएगा दूसरों के साथ कि मैंने उसको कितनी गंदी और कितनी भद्दी गालियाँ दी थी वो टाइगर के, जिसको अब वो अपने आप को टाइगर का खानसामा, मतलब खास सामा, खानसामा नहीं, मतलब खासम खास बता रहा है। तो चलिए मिलते हैं अगले episode में। अगला episode जैसे मैंने पहले बताया था सौत्या का होगा, तो वेट करिए सौत्या के story का। और बीच-बीच में Dastaan के बीच में मोबाइल रिव्यूज़ और फूड, ट्रैवल, वाइल्ड लाइफ के ऊपर episode आते रहेंगे। अगर आपको उनको नहीं देखना है तो मत देखिए, अगर आपने उनको देखना है तो देखिए और एंजॉय करिए हमारा चैनल। तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूँ विराम।